Sardarshahar उपचुनाव में मतदान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सुबह आठ बजे से मतदान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। ढाई लाख से अधिक मतदाता हैं जो अपने मत का प्रयोग करेंगे। हम आपको बता दें, इस सीट पर स्वर्गीय मास्टर भंवरलाल सात बार यहां से विधायक रह चुके हैं। उनके पुत्र अनिल शर्मा को जो है टिकट कांग्रेस की ओर से दिया गया है। हालांकि सहानुभूति के तर्ज पर जो है कांग्रेस सीट को जीतना जीतना चाहेगी, लेकिन वहीं बीजेपी की अगर बात करें, बीजेपी की ओर से जो है अशोक पिंचा को उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं आरएलपी की ओर से लालचंद्र को जो है मैदान में उतारा गया है। कुल दस उम्मीदवार है जो मैदान पे उतरे हुए हैं। हर कोई अपनी जीत का दावा पेश करने में लगा हुआ है। लेकिन कहने को ये भी कहेंगे क्योंकि आगामी विधानसभा चुनाव पास में है और ऐसे में ये जो sardarshahar का उपचुनाव है वो है एक टेस्ट के रूप में देखा जा रहा है। हर कोई जो है जनता के बीच में जाकर अपना दमखम दिखाने में लगा है। आपको बता दूं, ये sardarshahar की सीट में साठ हजार से अधिक जो है, जो है जाट वोटर्स हैं। इसके साथ साथ ही तीस हजार जो है ब्राह्मण वोटर्स है और पच्चीस हजार राजपूत वोटर्स है। इसके साथ साथ ही पंद्रह हजार जो है आ, वो मुस्लिम वोटर्स है। ऐसे में जाट वोटर्स को लुभाने का प्रयास भी यहाँ किया जाएगा। लेकिन जिस तरह अनिल शर्मा जो कि स्वर्गीय मास्टर भंवरलाल के जो है पुत्र हैं, वो भी जीतने का कयास लगाएंगे। हालांकि विधानसभा चुनाव को देखते हुए, क्योंकि आगामी जो है विधानसभा चुनाव भी पास में है, ऐसे में जो है लगातार सभाएं का दौर भी साफ तौर पर देखने को मिला। अब चूंकि मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है, धीरे धीरे वोटर्स का आना भी शुरू हो गया है, वोटर्स अपने मत का प्रयोग करने में लगे हुए हैं। लेकिन समीकरणों के आधार पर ये सीट अनिल शर्मा की जीतती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरह लोगों के बीच में जो है हुजूम देखने को मिला था, एक सहानुभूति कह सकते हैं वो अनिल शर्मा को मिल सकती है। लेकिन ये सहानुभूति का रिकॉर्ड तोड़ने की कोशिश बीजेपी की ओर से जरूर की जाएगी। लेकिन आरएलपी भी जिस तरह सभाएं करने में लगी थी, निश्चित तौर पर एक रोचक मुकाबला यहाँ देखने को मिल सकता है। बसंत पांडे, टीवी नाइन।